Hello everyone, welcome to my channel mom and daughter. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe कर दीजिए मेरे चैनल को। तो आज हम बनाने जा रहे हैं फटाफट बनने वाला नींबू और मिर्च का बिना तेल का अचार। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ली हैं कुछ हरी मिर्च और कुछ लाल भी हैं। आप चाहें तो पूरी हरी मिर्च से ही बना सकते हैं। मेरे पास लाल भी थी तो मैंने लाल भी यूज़ की है। तो इसे मैंने धो लिया अच्छे से और अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, अच्छे से मैंने इसे सुखा लिया है। और यहाँ मैंने लिए हैं दस नींबू, ये अचार वाले नींबू हैं जो कि बड़े साइज़ के आते हैं, तो इन्हें भी मैंने अच्छे से धो लिया है। यहाँ मैंने एक पैन लिया है और पैन में मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप राई और साथ ही में मैं इसमें डालूँगी दो टेबल स्पून जीरा डाल दूँगी। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून मेथी दाना। तो इन सभी चीज़ों को हमें लो फ्लेम पर भून लेना है। अचार में इन चीज़ों का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ आप चाहें तो एक टे, एक टेबल स्पून सौंफ भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए राई चटकने लग गई है। तो बस इसी स्टेज तक हमें इसे भूनना है। अब हम इसे प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद हमें इसे ग्राइंड करना है। इसे हमें दरदरा पीसना है, ये देखिए इस तरह से। और अब हमें हरी मिर्चियों की डंडी कट कर देनी है और इसे मैं लगा रही हूँ इस तरह से लंबा चीरा। तो मैं इसी तरह से सभी मिर्चियों को कट कर लिया है और अब हम नींबू को कट करेंगे। तो देख लीजिए नींबू को कैसे कट करना है। इस तरह से पहले मैंने इसे हाफ़ किया है और अब चाकू की सहायता से ही इसके एक पीस और कर रही हूँ। आप चाहें तो ऐसे बड़ा पीस रखें या फिर इसमें भी बीच से कट लगा सकते हैं। ये नींबू के साइज़ पर डिपेंड करेगा या आपकी चॉइस पर। तो इसी तरह से हमें सारे नींबू कट कर लेने हैं। ये देखिए मैंने सारे ही नींबू कट कर लिए हैं। यहाँ बर्तन आप बड़ा लें थोड़ा सा, क्योंकि अचार हम इसी में भी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अचार में नमक अच्छे से डालें ताकि ख़राब ना हो अचार। और ये जो अभी हमने पाउडर बनाया है इसका दो दो टेबल स्पून में पाउडर डाल दे रही हूँ इसमें। अब साथ ही मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि तीखी नहीं होती है, ये केवल कलर के लिए हम यूज़ करेंगे। और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। तो इसमें बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं होती है। कश्मीरी लाल मिर्च भी आप डालना चाहें तो डालें, वरना इसे स्किप कर सकते हैं आप। तो इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है।
चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लें या फिर इसे इस तरह से टॉस कर लें। इससे जो मसाले हैं वो नींबू और मिर्च अच्छे में अच्छे से लग जाएंगे। तो ये देखिए हमारा फटाफट बनने वाला अचार बिल्कुल रेडी है। ये देखिए मसाले जो हैं वो नींबू और मिर्च में अच्छे से लग चुके हैं। ये बिना तेल का अचार है और कितनी जल्दी बन गया है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा इसमें। नींबू और मिर्च अगर कटे हुए हों तो केवल पाँच मिनट में ये अचार का जो है nimbu mirch ka achar रेडी हो जाता है। तो इसे आप भी बनाइए इस ठंड में। अभी नींबू और मिर्च अच्छी आ रही है। तो ये देखिए कितना बढ़िया अचार बन गया है हमारा। आ रहा है ना आपके भी मुंह में पानी। इसका कलर, इसका टेक्सचर कितना बढ़िया लग रहा है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है कश्मीरी लाल मिर्च और मसाले जो हमने डाले हैं, और इसका टेस्ट तो बस पूछिए ही मत। तो इसे आप पूरी के साथ, पराठे के साथ, स्टफ्ड पराठे के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी बनाइए और मुझे Comment करके बताइए कि आपको ये nimbu mirch ke achar की रेसिपी कैसे लगी। और हाँ, लाइक करना, subscribe करना और Share करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.